सभी किसान भाइयों का और डेयरी फार्मर्स का एक बार फिर स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल MANN FARMS पे। तो फ्रेंड्स, अपने बुल सीरीज़ को हम वापस कंटिन्यू कर रहे हैं। आज की वीडियो में लास्ट की पाँच सात वीडियोस हम अपने फार्म से बना रहे थे, क्योंकि उस टाइम ब्रीडिंग सीज़न चल रहा था तो डेली लगातार काफ़ी एआई हो रही थी। तो मैक्सिमम हमने आपको कोशिश की थी कि आपको एआई का सही सही प्रोसीजर बताएँ और कौन सा सीमन हम अपने फार्म पे इस टाइम यूज़ कर रहे थे तो उसकी आपको पूरी डिटेल्स हमने दिखाई थी। तो अब फ्रेंड्स हम वापस बुल सीरीज़ को कंटिन्यू कर रहे हैं और इसमें हमने वर्ल्ड वाइड सायर्स का जो बिल्कुल नया लेटेस्ट बुल आया है कैस्पर, उसकी आज डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे। और ये एक ऐसा बुल है जो लगभग आपकी सारी रिक्वायरमेंट्स के अंदर फिट बैठेगा। इसका जो हमने पूरी डिटेल निकाली है, मिल्क भी बहुत अच्छा है, फैट परसेंटेज भी अच्छा है, डॉटर प्रूवन भी है, प्रोजनी टेस्टेड बुल भी है, बहुत सारी इसकी डॉटर्स का जो डाटा है वो अवेलेबल है, सोमेटिक सेल स्कोर भी कम है। तो लगभग जो जो करेक्टर या फीचर्स आपको चाहिए किसी बुल में, वो सारों को ये लगभग पूरा करता है। तो आइए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले ये आप इसकी पेडिग्री देख लीजिए। ऊपर इसका नाम है कैस्पर, साइड में इसका रजिस्ट्रेशन नंबर है और उसके बाद इसकी जो पेडिग्री है हैंग टाइम, बॉम्बेरो और मोगुल, तो इस पेडिग्री से ये आ रहा है। जो इसका सायर है, सायर मतलब फादर, वो है cookie cutter hang time ET, ET है आपका एम्ब्रॉयड ट्रांसफ़र बुल। उसके बाद डैम, डैम हो जाती है इस बुल की मदर, मदर है क्लेनू कोलिटा बॉम्बेरो एक्सीलेंट 91। तो मैंने आपको पहले भी बहुत सारी वीडियोस में बताया है कि एक्सीलेंट कैटेगरी की जो डैम्स होती हैं, मदर होती हैं, वो बहुत ज़्यादा अच्छी होती हैं। ये ग्रेडिंग सिस्टम होता है, जितना एक्सीलेंट, एक्सीलेंट से नीचे आपका वेरी गुड होता है वीजी, उस गुड, गुड प्लस, इस तरीके से ये जो डिवाइड होता है कैटेगरी, तो जितना ज़्यादा ये स्कोर होगा उतना ही ज़्यादा डैम अच्छी होगी। और इसने फर्स्ट लैक्टेशन में ही एक साल ग्यारह महीने की एज में टू टाइम्स मिल्किंग में तीन सौ पैंसठ दिन में बारह हज़ार नौ सौ छः किलो दूध दिया है विद 4.6 परसेंट फैट। तो इतना ज़्यादा फैट है जो 4.6 परसेंट फैट, नॉर्मली जो एच एफ होती है उनका 3.8, 3.9, 4 परसेंट के आसपास होता है, वो भी इतने ज़्यादा दूध के साथ बहुत ही रेयर कॉम्बिनेशन में मिलता है। और फर्स्ट लैक्टेशन में ही इतना अच्छा दूध है। तो यही चीज़ मैं आपको बता रहा था कि आपको मिल्क भी बहुत अच्छा मिलेगा और फैट परसेंटेज भी बहुत अच्छी मिलेगी। तो ये कॉम्बिनेशन काफ़ी रेयर मिलता है। उसके बाद इसका नाना दिया गया है बॉम्बेरो, मैटरनल ग्रैंड सायर। और ये दोबारा से इसकी हमने पेडिग्री और डिटेल में देखी है। सायर हमने आपको बता दिया था, कुकी कटर हैंग टाइम है और मदर बॉम्बेरो है। उसके बाद इसका नाना नानी है नाना maternal grand sire M G S Richmond Bombero और नानी क्लेनुक मोगुल। और उसके बाद पड़नाना और पड़नानी भी हमने दिखाए हैं। मोगुल है इसका पड़नाना और क्लेनुक कार, ये इनकी मैटरनल ग्रैंड ग्रैंड डैम पड़ नानी है। इसका भी इन्होंने टू टाइम्स मिल्किंग में 338 डेज़ का इकतीस हज़ार आठ सौ उनचास पाउंड मिल्क जो है वो दिया है। तो ये देखो अब इसका जो फैट है यहाँ पर 3.5 परसेंट है। तो यही जनरली फ़ैट होता है साढ़े तीन से चार परसेंट जो एचएफ का होता है। लेकिन इस बुल की जो मदर है उसका काफ़ी हाई फैट है 4.6 परसेंट। इसके बाद बात कर लेते हैं इसकी जो बछड़ियाँ हैं उसने कितना दूध दिया है। आप ये देखिए, इसकी बुल की जो बछड़ी है उनका डॉटर एवरेज बहुत ज़्यादा हाई है, तेरह हज़ार एक सौ पंद्रह किलो। और इनका फ़ैट भी चार परसेंट से ऊपर है, four point one percent fat. तो दो चीज़ें तो बिल्कुल फिक्स हैं जो इस बुल के साथ आपको बिल्कुल गारंटी के साथ मिलेंगी। वो एक तो बहुत ज़्यादा दूध, बहुत अच्छा दूध और बहुत ही अच्छा हाई फैट परसेंटेज। तो ये दोनों चीज़ें आपको बिल्कुल सही मिलेंगी। तो अब ये उसके बाद देख सकते हैं फ्रेंड्स, इसका इसमें डेट ऑफ बर्थ है। ये कनाडा का रजिस्टर्ड बुल है, होल्स्टन कनाडा, आप देख सकते हो। इसकी जो रजिस्ट्रेशन है वो कनाडा में है और जो डेट ऑफ बर्थ है 2016, तो लगभग आपका सात साल का ये बुल होने वाला है। और इसकी पेडिग्री हैंग टाइम, बॉम्बेरो, मुगुल, ये हमने आपको पहले भी बताया है। उसके अलावा मिल्क भी ये प्लस करेगा आपका, plus four zero six pounds. Fat protein तो प्लस कर ही रहा है। Somatic cell score S C S भी देखो 2.74 है, तो ये भी बहुत अच्छा है कि सोमेटिक सेल स्कोर थ्री से काफ़ी कम है, तो मैस्टाइटिस के चांसेस भी इस हीफर को कम रहेंगे इसकी हीफर को, अगर आप अपने न्यूट्रिशन और साफ़ सफाई का ध्यान रखोगे तो। प्रोडक्टिव लाइफ भी अच्छी है, प्लस वन पॉइंट फोर, लंबे टाइम दूध भी देगा। इसके अलावा फर्टिलिटी इंडेक्स भी प्लस में है, प्लस ज़ीरो पॉइंट थ्री, तो वो भी ठीक है। आपको ऐसी कोई कंसेप्शन की प्रॉब्लम भी नहीं आएगी, क्योंकि इसमें काउ कंसेप्शन रेट भी प्लस में है 1.4, हीफर कंसेप्शन रेट थोड़ा माइनस में है। तो बछड़ी जैसे जैसे उसके बाद आगे जाके गाय बनेगी तो उसकी फर्टिलिटी इम्प्रूव होती रहेगी। और जैसा मैंने आपको बताया था कि ये डॉटर प्रूवन बुल है, तो आप देखिए ये जो डाटा है ये 6869 डॉटर्स का ये जो डाटा है वो कलेक्ट किया गया है। तो काफ़ी ज़्यादा डॉटर्स हैं, ये नहीं कि भाई 10-20 डॉटर्स का डाटा कलेक्ट किया उसके बाद ये बन गया है, ऐसा नहीं है। तो काफ़ी अच्छा प्रोजनी टेस्टेड बुल है, लगभग सात हज़ार के करीब डॉटर्स का जो डाटा है इसका वो अवेलेबल है और इसका रिकॉर्ड हमने पहले ही बता दिया था। ये अट्ठाईस हज़ार पाउंड्स में दूध दिया गया है, जो लगभग तेरह हज़ार किलो बनता है, 4.1 परसेंट फैट। अब इसके कैरेक्टर्स की बात कर लेते हैं। काल्विंग समरी आप देख लीजिए, सायर काल्विंग ईज 2.2 परसेंट और डॉटर काल्विंग ईज 2.1 परसेंट। ये एक चीज़ है जो हम मानेंगे थोड़ा हल्का सा ज़्यादा है, ये 1.8 परसेंट तक की रेंज में होता तो बहुत अच्छा रहता। ये इंडिकेट करता है कि आपकी काल्विंग कितनी आराम से हो रही है, डिस्टोकिया हो रहा है कि नहीं, या बच्चे तो नहीं फंस रहे, या फिर बच्चों को एफर्ट लगा के खींचना पड़ता है काल्विंग के टाइम पे। तो ये जो है आपका 1.8 और 2 परसेंट की रेंज में अगर था तो काफ़ी अच्छा होता, लेकिन इतना भी हाई नहीं है, 2.2 परसेंट भी चल जाएगा। लगभग 9000 से भी ज़्यादा इसकी जो इन्होंने ऑब्जर्वेशंस हैं वो देखी हैं। तो ये डाटा है 2.2 परसेंट पे इसका सायर काल्विंग ईज का। इसके अलावा जो टीपीआई है वो plus two four double five है, वो भी काफ़ी अच्छा है। टोटल प्रोडक्टिविटी इंडेक्स होता है जिसके अंदर आपका टाइप का, udder, feet leg score, production सारा काउंट होता है। तो ये डाटा जितना ज़्यादा हाई होता है तो ये उतना ही ज़्यादा अच्छा बुल होता है। इसके अलावा स्टेचर टॉल बनेगा, ऊंची मजबूत बछड़ियाँ बनेंगी, ओपन रिब की बनेंगी, लंबी बनेंगी और अडर जो है बहुत ही ज़्यादा ऊंचा और वाइड बनेगा, क्लेफ्ट भी बहुत अच्छा आएगा और जो थन है वो बनेंगे इसके छोटी हाइट के। तो फ्रेंड्स, इसके हमने आपको कंप्लीट डिटेल आज बताई है। तो सभी फ्रेंड्स का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।